नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जम्मू कश्मीर से। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर के दिग्गज नेता Ghulam Nabi Azad ने बड़ा बयान दे दिया है। उनका कहना है कि हिंदू धर्म सबसे पुराना है और जो इस्लाम धर्म है उससे भी पुराना हिंदू धर्म है। यहाँ पर जो लोग हैं वो कन्वर्ट होकर के मुसलमान बने हैं, आप कहीं बाहर से नहीं आए हैं। इसी के साथ ही उन्होंने कश्मीर को लेकर के भी बड़ी बात कही है। उनका कहना है कि कश्मीर में आज से 500-600 साल पहले कश्मीरी पंडित हुआ करते थे, लेकिन ये तमाम लोग आज कन्वर्ट हो करके मुसलमान बन चुके हैं। आपको बता दें कि इस बड़े बयान के बाद जाहिर तौर पर सियासी घमासान मचना लाजमी है, लेकिन वहीं Ghulam Nabi Azad ने तुष्टिकरण की राजनीति करने वालों पर भी बड़ा निशाना साधा है। उनका कहना है कि जो लोग मजहबी सियासत करते हैं या फिर तुष्टिकरण की राजनीति का सहारा लेते हैं वो बहुत कमजोर लोग होते हैं, जिसकी वजह से बार-बार उन्हें तुष्टिकरण की राजनीति का सहारा लेना पड़ता है। आपको बता दें कि Congress से अलग होकर के डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी बनाने वाले जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री Ghulam Nabi Azad का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। इस वीडियो में आजाद जम्मू कश्मीर के लोगों से ये कह रहे हैं कि हिंदू धर्म इस्लाम से भी पुराना है और सभी मुसलमान पहले हिंदू ही थे। आपको बता दें, इससे पहले जेएनयू की छात्र संघ नेता शहला रशीदी का एक बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने जम्मू कश्मीर में हुए डेवलपमेंट को लेकर modi सरकार की तारीफ भी की थी। और ऐसे समय में एक बार फिर से सोशल मीडिया पर Ghulam Nabi Azad का ये वीडियो सामने आ गया, जहां पर वो ये कह रहे हैं कि पहले तमाम लोग हिंदू हुआ करते थे यहां पर, लेकिन अब कन्वर्ट होकर के मुसलमान बन चुके हैं। बता दें, सोशल मीडिया पर वायरल ये वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है और इसको लेकर के विपक्ष की टेंशन लगातार बढ़ने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं विपक्ष जो है जम्मू कश्मीर को लेकर के खास तौर पर सियासत करते हुए नजर आता है। जम्मू कश्मीर में अभी भी कई सारे लीडर्स ऐसे मौजूद हैं जो कि लगातार यही कहते हैं कि जम्मू कश्मीर में जो शांति है वो शांति नहीं बल्कि एक तमाशा है, चाहे फिर वो टूरिज्म हो या फिर कोई और जी ट्वेंटी जैसा सम्मेलन वहां पर हो। उनका कहना है कि जब तक पाकिस्तान से इसको लेकर के बात नहीं होती तब तक शांति नहीं होगी। यानी कि बार-बार पाकिस्तान का राग अलापते हुए कुछ नेता नजर आते हैं, लेकिन वहीं सीधे तौर पर Ghulam Nabi Azad ने दो टूक कह दी है और इससे विपक्ष की टेंशन काफी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा Ghulam Nabi Azad का वीडियो जम्मू कश्मीर के डोडा जिले का है। आजाद 9 अगस्त को यहां भाषण देने पहुंचे थे। वीडियो में Ghulam Nabi Azad कहते हैं, इस्लाम का जन्म 1500 साल पहले हुआ, भारत में कोई भी बाहरी नहीं है, हम सभी इसी देश के हैं।
भारत के मुसलमान मूल रूप से हिंदू थे, जो बाद में कन्वर्ट हो गए हैं। डोडा में दिए भाषण में Ghulam Nabi Azad कहते हैं कि कश्मीर में 600 साल पहले सिर्फ कश्मीरी पंडित थे, फिर कई लोग कन्वर्ट होकर के मुसलमान बन गए। इस दौरान Ghulam Nabi Azad ने लोगों से भाईचारा, शांति और एकता बनाए रखने का आग्रह करते हुए कहा कि धर्म को राजनीति के साथ नहीं जोड़ा जाना चाहिए, लोगों को धर्म के नाम पर वोट नहीं देना चाहिए। साथ ही Ghulam Nabi Azad ने राजनीति से धर्म को जोड़ने वाले लोगों पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि राजनीति में जो मजहब का सहारा लेते हैं वो कमजोर है, जिनको खुद पर विश्वास होगा वो मजहब का सहारा नहीं लेगा। जो सही आदमी है वो ये बताएगा कि मैं आगे क्या करूंगा, कैसे डेवलपमेंट लाऊंगा, लेकिन जो कमजोर है वो सिर्फ यही कहेगा कि मैं हिंदू हूं या मुसलमान हूं, इसलिए मुझे वोट दो। आपको बता दें, Ghulam Nabi Azad ने इस दौरान ये भी कहा कि हम बाहर से नहीं आए हैं, इसी मिट्टी की पैदावार है और इसी मिट्टी में खाक होना है। वहीं BJP के किसी नेता ने कहा है कि कोई बाहर से आया है, कोई अंदर से आया है। मैंने उनसे कहा कि अंदर बाहर से कोई नहीं आया है, हिंदुओं में जलाया जाता है, इसके बाद अवशेष नदी में डाल देते हैं, वो पानी अलग-अलग जगह जाता है, खेत में भी जाता है, यानी हमारे पेट में चला जाता है। भारतीय मुसलमानों की बात करते हुए डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आजाद पार्टी के चीफ Ghulam Nabi Azad ने कहा कि मुसलमान भी इस जमीन के अंदर जाता है, उसका मांस, उसकी हड्डियां भी इसी भारत की धरती का हिस्सा बन जाते हैं, तो फिर हिंदू मुसलमान क्यों करना, दोनों इसी मिट्टी में मिल जाते हैं। कहने का मतलब ये है कि ये सब सियासी जंग है। आपको बता दें, Ghulam Nabi Azad Congress के दिग्गज नेताओं में गिने जाते थे। वो काफी लंबे समय तक Congress में बड़े ओहदे पर भी रहे, केंद्र सरकार में मंत्री की जिम्मेदारी भी संभाली और साथ ही Ghulam Nabi Azad जम्मू कश्मीर के सीएम और rajya sabha सांसद भी रहे। वहीं गांधी परिवार में खटपट के बाद उन्होंने Congress से इस्तीफा दे दिया था। साथ ही अपने इस्तीफे में उन्होंने बाकायदा दरबारी का जिक्र भी किया था और उन्होंने कहा था कि कुछ ऐसे दरबारी Congress में मौजूद हैं जो कि Congress के आला कमान को सच्चाई से रूबरू कराना ही नहीं चाहते थे, जिसकी वजह से उन्होंने ये कहते हुए बाकायदा एक लेटर भी लिखा था और उसके बाद इस्तीफा दे दिया। इसके बाद उन्होंने डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी बनाई। बता दें कि Ghulam Nabi Azad के rajya sabha से रिटायर होने वक्त उनकी तारीफ करते हुए pm modi भी भावुक हो गए थे। समय समय पर देखने को मिलता है कि Ghulam Nabi Azad भी प्रधानमंत्री modi की तारीफ करते हुए भी नजर आते हैं और ये स्वीकारते हुए भी नजर आते हैं कि जम्मू कश्मीर में किस तरीके से लगातार बदलाव आ रहे हैं और ये बदलाव सही मायने में धारा 370।
वहां से निरस्त करने के बाद देखे जा रहे हैं। फिर चाहे वो तिरंगा यात्रा हो, हर घर तिरंगा अभियान हो, आज बड़ी ही अच्छे तरीके से जम्मू कश्मीर में सफल हो पाया है। अगर हम हालिया 15 अगस्त की तस्वीरों की बात करें जो कि जम्मू कश्मीर से आई है, वो वाकई में हर हिंदुस्तानी को खुश करने वाली तस्वीर है। चाहे फिर वो लाल चौक का हो, ब्रिज का हो, या फिर तमाम ऐसे एरिया जहां पर कभी भारत के तिरंगे भी नहीं लहराया करते थे, आज वहां पर लाल चौक जो है पूरी तरीके से तिरंगे की रोशनी से जगमगा उठा था। ऐसे में ये तस्वीरें साफ तौर से बयां करती है कि जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाने का जो निर्णय था मोदी सरकार का, वो काफी हद तक सही था। साथ ही वहां के युवा भी मानते हैं कि इससे जम्मू कश्मीर की जो डेवलपमेंट है वो काफी ज्यादा तेजी के साथ हो रही है। आज वहां पर जी ट्वेंटी की बैठकें हो रही है, जो विदेश से लोग हैं वो वहां पर जा रहे हैं। इसी के साथ ही टूरिज्म के लिहाज से भी आज जम्मू कश्मीर जो है काफी ज्यादा अच्छा है और जो पथराव की घटनाएं देखी जाती थी, आतंकवाद वाली स्थिति देखी जाती थी, वो स्थिति भी अब ना के बराबर है। इसी के साथ ही आतंकवाद और आतंकवादियों को जो फंडिंग किया करते थे और उनका जो साथ दिया करते थे, वो भी चीजें अब जम्मू कश्मीर से पूरी तरीके से गायब होती हुई नजर आ रही है। उन पर भी लगातार मोदी सरकार लगाम कसते हुए नजर आ रही है। ऐसे में हर कोई जो है इस वक्त जम्मू कश्मीर की तारीफ कर रहा है। तो वहीं विपक्ष के कुछ ऐसे नेता जिनकी तो राजनीति ही तुष्टिकरण और वोट बैंक पर आधारित है, हालांकि उनकी जो टेंशन है लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। कई सारे ऐसे नेता हैं जो कि न सिर्फ जम्मू कश्मीर में राजनीति करते हुए नजर आते हैं, बल्कि बिहार, पश्चिम बंगाल समेत कई राज्यों में इसी तरीके की तुष्टिकरण की राजनीति का सहारा लेते हुए नजर आते हैं और खासकर एक विशेष समुदाय को ध्यान में रखते हुए, उनके वोट बैंक को ध्यान में रखते हुए कई सारी स्कीम्स भी लागू करते हैं। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।